तो चलिए दोस्तों, 22 और 23 मई को बनने वाले Haryana current affair के क्वेश्चंस आज की वीडियो में हम रिवीजन करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारी पिछली सभी वीडियो को PDF के रूप में भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए, हम जल्द से जल्द आपको PDF प्रोवाइड करवा देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। पहला प्रश्न है, हरियाणा सरकार ने कोरोना से सफाई कर्मी कर्मचारियों की मौत पर कितने रुपए मुआवजे के तौर पर देने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की गई है सरकार के द्वारा 20 लाख रुपए देने की घोषणा। हरियाणा सरकार ने सफाई कर्मचारियों के लिए बड़ा ऐलान किया है। राज्य के गृह, स्वास्थ्य और शहरी निकाय मंत्री अनिल विज ने कहा है कि कोरोना ड्यूटी के दौरान यदि किसी भी सफाई कर्मचारी की महामारी के कारण मौत हो जाती है तो उसके आश्रितों को 20 लाख रुपए मुआवजा दिया जाएगा। प्रदेश सरकार ने महामारी से डॉक्टरों की मौत पर 50 लाख रुपए और पुलिस कर्मियों की मौत पर 30 लाख रुपए मुआवजे की घोषणा पहले से ही कर रखी है। इसके बाद है, हाल ही में हरियाणा खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने प्रवासी मजदूरों की मदद के लिए कौन सी ऐप लॉन्च की है?
Hey there. Subscribe to our channel. And also press this bell icon.
तो ये लॉन्च की है मेरा राशन ऐप। इसके बाद है, स्मार्ट सिटी की रैंकिंग में हरियाणा के फरीदाबाद का कौन सा स्थान आया है? तो ये आया है छियालीसवां स्थान। स्मार्ट सिटी परियोजना के कार्यान्वयन की प्रगति के आधार पर झारखंड ने भारत के 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में पहला स्थान प्राप्त किया है। इस रैंकिंग में राजस्थान दूसरे स्थान पर है। यह ranking ministry of housing and urban affairs के द्वारा रैंक की जाएगी। राजस्थान 27 रैंक चढ़कर दूसरे स्थान पर पहुंच गया है। यह पिछली रैंकिंग में उनतीसवें स्थान पर था। राजस्थान राज्य के चार शहर उदयपुर आठवें, कोटा ग्यारहवें, अजमेर उनतीसवें, जयपुर छत्तीसवें सौ स्मार्ट सिटी की रैंकिंग में शामिल किए गए हैं। सौ स्मार्ट शहरों की रैंकिंग में झारखंड की राजधानी रांची बारहवें स्थान पर पहुंच गई है। केंद्र राज्यों या फिर केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में दिल्ली ग्यारहवें स्थान पर है, बिहार सत्ताईसवें स्थान पर है, पटना अड़सठवें स्थान पर है और नई दिल्ली नगर निगम इकतालीसवें स्थान पर है। तो इसे अच्छे से ध्यान रखिए, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी बार एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें स्मार्ट सिटी मिशन की, तो इसे 2015 में अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए के ओवरऑल्स के साथ लॉन्च किया गया था। स्मार्ट सिटीज़ मिशन के लिए केंद्रीय बजट 2021-22 में 6,450 करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे। इसे इस बात को ध्यान में रखते हुए लागू किया जा रहा है कि 2050 तक भारत की शहरी आबादी करीब 810 मिलियन हो जाएगी। इसके बाद है, प्रथम हरियाणा एयर विंग बटालियन व थर्ड हरियाणा गर्ल बटालियंस के कैंडिडेट्स जीजेयू के एनसीसी विभाग के द्वारा हाल ही में आतंक विरोधी दिवस मनाया गया है। ये आतंक विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दिवस मनाया जाता है 21 मई को।
भारत हर साल 21 मई को राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी यानी कि नेशनल एंटी टेररिस्ट डे मनाता है। यह दिन पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है। इसका मेन उद्देश्य एकता और अनुशासन को बनाए रखना है। इसके डायरेक्टर जनरल हैं लेफ्टिनेंट जनरल तरुण कुमार और इसकी खोज गवर्नमेंट ऑफ यूनाइटेड किंगडम के द्वारा की गई थी। इसकी स्थापना 16 अप्रैल 1948 को की गई थी। वर्तमान में इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और नोटेबल जो कमांडर्स हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चोपड़ा फिलहाल इसके कमांडर हैं। इसी दिन यानी कि 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की तमिलनाडु के श्री पेरुबुंदूर के अंदर आतंकवादियों के द्वारा हत्या कर दी गई थी। आतंकवाद विरोधी दिवस मनाने का उद्देश्य राष्ट्रीय हितों पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव, आतंक के कारण आम जनता को हो रही परेशानियों व आतंकी हिंसा से दूर रखना है। इसके बाद है, खेल मंत्रालय ने इस साल नवंबर में होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण की मेजबानी के लिए हरियाणा को कितने करोड़ रुपए मंजूर किए हैं? तो ये किए गए हैं बीस पॉइंट छः सात करोड़ रुपए मंजूर। तो यहाँ पर खेलो इंडिया यूथ गेम्स 21 नवंबर से 5 दिसंबर 2021 के बीच आयोजित किए जाएंगे। यहाँ पर 25 प्रकार के खेल होंगे जिसमें 8,500 प्रतिभागी भाग लेंगे। यहाँ पर 5 पारंपरिक खेल भी इनके अंदर शामिल किए गए हैं जो हैं गतका, कलारीपट्टू, थांगता, मलखंब और योग, ये भी इसमें शामिल किए गए हैं। इन सब की जानकारी खेल मंत्री संदीप सिंह के द्वारा दी गई। इसके बाद है, हाल ही में हरियाणा एवं बिहार के पूर्व राज्यपाल और राजस्थान के किस पूर्व मुख्यमंत्री का कोरोना की चपेट में आने से तिरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो ये हुआ है जगन्नाथ पहाड़िया का। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ पहाड़िया का 19 मई 2021 को निधन हो गया है। इनका जन्म 15 जनवरी सन 1932 को हुआ था। 89 साल के पहाड़िया ने गुड़गांव के अस्पताल में अंतिम सांस ली है। जगन्नाथ पहाड़िया 6 जून 1980 से 14 जुलाई 1981 तक सिर्फ 13 महीने यानी कि एक साल एक महीने के ही राजस्थान के मुख्यमंत्री भी रहे थे। राज्य सरकार ने उनके निधन पर एक दिन के राजकीय शोक की घोषणा की है, लेकिन इस छोटे से कार्यकाल में उन्होंने प्रदेश में पूरी तरह शराबबंदी लागू कर दी थी। उनका गुड़गांव में राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया है। वे 2009 से 2014 तक प्रदेश के राज्यपाल रहे थे। इसके बाद है, आयुष्मान भारत सरकार की किस योजना के अंतर्गत हरियाणा के कोरोना से प्रभावित गरीबों को 5 करोड़ रुपए का निःशुल्क उपचार उपलब्ध करवाया गया है? तो ये करवाया गया है आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत।
तो यहाँ पर हरियाणा सरकार गरीबों का सहारा बनने के लिए आयुष्मान भारत योजना को लेके आई है और प्रदेश के 15.50 लाख गरीब परिवारों को 5 लाख तक का निःशुल्क इलाज यहाँ पर दिया जाएगा। और ये 5 लाख तक का इलाज एक साल तक वैलिड होगा, यानी कि एक साल के अंदर अंदर 5 लाख तक का इलाज किया जाएगा, यानी कि नेक्स्ट साल फिर 5 लाख, उससे नेक्स्ट साल फिर 5 लाख, यानी कि एक साल में 5 लाख तक का इलाज किया जाएगा। कोविड नाइन्टीन के लिए दो सौ इकसठ सूचीबद्ध अस्पतालों के अंदर इसका निःशुल्क उपचार किया जा रहा है। 11,300 से ज़्यादा कोविड संक्रमितों पर अब तक सरकार ने 5 करोड़ रुपए व्यय किए हैं। इसके बाद है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने एल्डाइन लाइन्स परियोजना के तहत राज्यवार कॉल सेंटर शुरू किए हैं। इसके लिए बुजुर्ग टोल फ्री नंबर कौन सा जारी किया गया है? तो ये किया गया है one four five six seven number. एल्ड्राइंस की सुविधा पांच प्रमुख राज्यों उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु और कर्नाटक के अंदर पहले से ही चालू है। यह सुविधा तेलंगाना में एक साल से अधिक समय से चल रही है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने चल रहे कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण बुजुर्गों को होने वाली कठिनाइयों को दूर करने के लिए एल्डरलाइन परियोजना के तहत राज्यवार कॉल सेंटर शुरू किए हैं। बुजुर्ग टोल फ्री नंबर 14567 के जरिए कॉल सेंटरों तक पहुंच सकते हैं। मंत्रालय मई 2021 के अंत तक सभी राज्यों में कॉल सेंटरों को चालू करने की दिशा में काम कर रहा है। इस प्रोजेक्ट एल्ड्राइंस को टाटा ट्रस्ट और एनएससी फाउंडेशन के सहयोग से शुरू किया गया था। यह सुविधा कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच वरिष्ठ नागरिकों को सहायता और आराम प्रदान करती है। यह सुविधा स्वास्थ्य से संबंधित सभी चिंताओं, भावनात्मक समर्थन और कानूनी सहायता के संदर्भ में भी सहायता प्रदान करती है। इसके बाद है हरियाणा का एकमात्र गांव जहां कोरोना का एक भी केस नहीं मिला है वो कौन सा है? तो वो गांव है रूप सराय। आप यहां देख सकते हैं ये रूप सराय के खेल ग्राउंड का एक बोर्ड लगा हुआ है। तो जाहिर सी बात है यहाँ के जो लोग हैं उन्होंने जब कोरोना स्टार्ट हुआ था उसके चलते ही शुरुआत में ही कुछ कठोर फैसले लिए थे सब, सब गांव ने मिलकर, और उन्होंने फैसला लिया कि गांव के अंदर बिना किसी परमिशन के नए व्यक्ति को कोई बाहर से आता है तो उसको प्रवेश नहीं दिया जाएगा और सबका चेकअप किया जाएगा, सबके मुंह पर मास्क अनिवार्य होगा, सैनिटाइज लगाना अनिवार्य होगा, ज़रूरत का पड़ने पर ही गांव से निकलने दिया जाएगा और नए लोगों को गांव के अंदर एंटर नहीं करने दिया जाएगा। इन सभी को ध्यान में रखते हुए यह हरियाणा का पहला ऐसा गांव बन चुका है जहां पर कोरोना का कोई भी केस फिलहाल नहीं पाया गया है। हरियाणा के कितने गांव में अब तक विलेज आइसोलेशन सेंटर स्थापित किए जा चुके हैं? तो ये किए जा चुके हैं 1310 गांव के अंदर। इसके बाद है हरियाणा प्रदेश की पहली पशु टेलीमेडिसिन सेवा की शुरुआत कहाँ से हुई है? तो ये शुरुआत हुई है नारनौल से।
पशु के खाने पीने, रख रखाव, टीके सहित जो भी जानकारी पशुपालकों को चाहिए उसके लिए उसे अब पशु हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं होगी। प्रदेश की पहली पशु टेली मेडिसिन सेवा की शुरुआत नारनौल से हुई है। मैं आपको बता देता हूं कि नारनौल महेंद्रगढ़ जिले के अंतर्गत आता है। इसके लिए nine four eight five seven eight zero eight double zero number जारी किया गया है। यह नंबर कॉल सेंटर की तरह काम करेगा और पशुपालकों की हर समस्या का निदान फ़ोन पर ही किया जाएगा। यह सेवा सभी कार्य दिवस पर सुबह 10 से दोपहर 1 बजे तक मिलेगी। इससे पशुपालकों को सरकार की योजनाओं के साथ ही अपने पशुओं से संबंधित हर जानकारी भी मिल सकेगी। इस सेवा से पशुपालकों को कोरोना की गाइडलाइन का पालन करने में भी सुविधा मिलेगी और उसे पशु हॉस्पिटल के चक्कर भी नहीं लगाने होंगे। तो यहाँ पर आज के Haryana current affairs के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। अब हम देख लेते हैं कल के प्रश्न का आंसर। तो हमने पूछा था कि हाल ही में किसे HSSC के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर था वो था भोपाल सिंह को। हरियाणा सरकार ने यमुनानगर निवासी भोपाल सिंह को हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग का नया चेयरमैन नियुक्त किया है। भोपाल सिंह अभी आयोग में बतौर सदस्य सेवाएं दे रहे थे। चेयरमैन के साथ ही सरकार ने 5 नए सदस्यों की भी नियुक्ति की है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं questions of the day. Haryana के किस गांव को लिंगानुपात में बेस्ट विलेज अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर 4 गांव हैं, टिब्बी, डिगोई, डिगसरा या फिर सुल्ली खेड़ा।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell.
तो आपको राइट ऑप्शन हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और आजकल मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी सारे हमारे स्टूडेंट्स हैं वो हमारी वीडियो देख, देख तो लेते हैं, वॉच तो कर लेते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। देखिए, आपके सब्सक्राइब करने से आपका तो कुछ नहीं जाता है, लेकिन हमें इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प होती है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि हम, हमें मोटिवेट मिले, मोटिवेशंस मिले और हम आगे भी आपके लिए कंटिन्यू इसी प्रकार की वीडियो बनाकर लाते रहें। तो घर पे रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, सैनिटाइज करते रहिए, ज़रूरत होने पर ही घर से निकलिए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।